तीन राज्यों में बुरी तरह मात खाने के बाद अब कांग्रेस और कांग्रेस के नेतृत्व पर जमकर सवालिया निशान उठ रहे हैं। सोशल मीडिया पर कांग्रेस की जमकर चुटकियां ली जा रही है और तंज भी कसे जा रहे हैं। और तंज सिर्फ भारत से ही नहीं बल्कि विदेशों से भी, जी हां, विदेशों से भी तंज कसे जा रहे हैं। दरअसल 4 में से 3 राज्यों में हुई कांग्रेस की बुरी हार पर पाकिस्तान की भी नजर है। पाकिस्तान की ओर से भी इस पर प्रतिक्रिया आई है। अब आप सोच रहे होंगे कि पाकिस्तान से प्रतिक्रिया आई है तो जरूर मिर्ची ही लगी होगी, लेकिन यहां आप थोड़े से गलत हैं क्योंकि ये प्रतिक्रिया पाकिस्तान में रहकर भारत से प्यार करने वाले पूर्व क्रिकेटर danish kaneria की ओर से आई है। और प्रतिक्रिया ऐसी वैसी भी नहीं बल्कि पनौती को लेकर। जी हां, पनौती को लेकर इसलिए क्योंकि कांग्रेस को पनौती वाला दांव ही उल्टा पड़ गया। उन्होंने एक छोटा सा सवाल अपने ऑफिशियल एक्स हैंडल के जरिए पूछा और सवाल ऐसा कि जिसमें नाम भी नहीं लिया और तीर एकदम निशाने पर लगा। उन्होंने चुटकी लेते हुए एक्स पर पोस्ट किया, पनौती कौन। अब danish kaneria की इस प्रतिक्रिया को आप भी समझ गए होंगे कि उन्होंने किसके लिए कहा है। दरअसल हाल ही में भारत और ऑस्ट्रेलिया का फाइनल मैच देखने गए पीएम मोदी को rahul gandhi ने पनौती कहा, जिसके बाद खूब बवाल मचा। इसके बाद कई नेताओं ने भी उनसे लगभग ऐसा ही सवाल किया कि लंबे समय से हम देख रहे हैं कि कांग्रेस के लिए पनौती कौन साबित हो रहा है। लेकिन सिर्फ danish kaneria ही नहीं बल्कि आज बीजेपी के तमाम नेता ये पूछ रहे हैं कि अब बताओ पनौती कौन। आपको बता दें कि तीनों राज्यों में भाजपा प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बना रही है। वैसे danish kaneria की इस प्रतिक्रिया पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
VK News, राष्ट्र के नाम।